मेरे भाई साब मुझसे पांच साल बड़े थे लेकिन केवल तीन दर्जे आगे उन्होंने भी उसी उम्र में पढ़ना शुरू किया था जब मैंने शुरू किया था लेकिन तालीम जैसे महत के मामले में वो जल्दबाजी से काम लेना पसंद ना करते थे इस भावना की बुनियाद खुब मजबूर डालना चायते थे जिस पर आलिशान महल बन सके एक साल का काम दो साल में करते थे, कभी कभी तीन साल भी लग जाते थे बुनियादी पुखता ना हो तो मकान कैसे पायदार बने मैं छोटा था, वो बड़े थे मेरी उम्र नौ साल की थी, वो चौदा साल के थे उन्हें मेरी तंबिह और निकरानी का पूरा जन्मसिद अधिकार था और मेरी शालीनता इसी में थी कि उनकी हुक्म को पानून समझू वो सुभाओं से बड़े अध्यानशील थे, हर दम किताब खोले बैठे रहते और शायद दिमाग को आराम देने के लिए कभी कौपी पर, कभी किताब के हाशियों पर चिडियों, कुत्तों, बिल्यों की तस्वीरे बनाया करते थे कभी-कभी एक ही नाम या शब्द या वाक्ये दस-बीज बार लिख डालते कभी एक शेर को बार-बार सुन्दर अक्षर में नकल करते कभी ऐसी शब्द रचना करते जिसमें ना कोई अर्थ होता ना कोई सामंजस मसलन एक बार उनकी कौपी पर मैंने ये इबारत देखी इस्पेशल, अमीना, भाईयों-भाईयों, दरसल, भाई-भाई, राधेश्याम, श्रीयूत राधेश्याम एक घंटे तक, इसके बाद एक आदमी का चहरा बना हुआ था मैंने चेश्टा की कि इस पहली का कोई अर्थ निकालू लेकिन असफल रहा, और उनसे पूछने का साहस ना हुआ वो नवी जमात में थे, मैं पाचवी में उनकी रचनाओं को समझना मेरे लिए छोटा मू बड़ी बात थी मेरा जी पढ़ने में बिल्कुल ना लगता था एक घंटा भी किताब लेकर बैटना पहाड था मौका पाते ही होस्टल से निकल कर मैदान में आ जाता और कभी कंकडियां उच्छालता, कभी कागस की तितलियां उड़ाता और कहीं कोई साथी मिल गया तो पूछना ही क्या, कभी चार दिवारी पर चल कर नीचे कूद रहे हैं कभी फाटक पर सवार, उसे आगे पीछे चलाते हुए मोटर कार का आनंद उठा रहे हैं लेकिन कमरे में आते ही भाई साब का रौद रूप देखकर प्राण सूख जाते उनका पहला सवाल होता, कहां थे? हमेशा यही सवाल इसी ध्वानी में पूछा जाता था और इसका जवाब मेरे पास केवल मौन था ना जाने मूँ से ये बात क्यों न निकलती कि ज़रा बाहर खेल रहा था मेरा मौन कह देता था कि मुझे अपना अपराद सुईकार है और भाई साब के लिए इसके सिवा और कोई लाजना था कि इसने और रोज से मिले हुए शब्दों में मेरा सतकार करे इस तरह अंग्रेजी पढ़ोगे तो जिंदेगी भर पढ़ते रहोगे और एक हर्फ ना आएगा अंग्रेजी पढ़ना कोई हसी खेल नहीं है कि जो चाहे पढ़ ले नहीं एरा गरा नत्थो खेरा सभी अंग्रेजी के विद्वान हो जाते यहां रात दिन आँखे फोरनी पड़ती है और खून जलाना पड़ता है तब कहीं यह विद्वान आती है और आती क्या है हाँ कहने को आ जाती है बड़े बड़े विद्वान भी शुद्ध अंग्रेजी नहीं लिख सकते बोलना तो दूर रहा और मैं कहता हूँ तुम कितने घोगा हो कि मुझे देखकर भी सबख नहीं लेते मैं कितनी मेनद करता हूँ तुम अपनी आँखों से देखते हो अगर नहीं देखते तो ये तुम्हारी आँखों का कुसूर है तुम्हारी बुद्धी का कुसूर है इतने मेले तमाशे होते हैं मुझे तुमने कभी देखने जाते देखा है रोजी क्रिकेट और होकी मैच होते हैं मैं पास नहीं फटकता हमेशा पढ़ता रहता हूँ उस पर एक-एक दर्जे में दो-दो-तीन-तील साल पढ़ा रहता हूँ फिर तुम कैसे आशा करते हो कि तुम यों खेल कूद में वक्त गवा कर पास हो जाओगे मुझे तो दो ही तीन साल लगते हैं तुम उम्र भर इसी दर्जे में पड़े सलते रहोगे। अगर तुम्हें इस तरह उम्र गवानी हैं, तो बेतर है, घर चले जाओ, और मजे से गिली डंडा खेलो। दाधा की गाड़ी कमाई के रुपए क्यों बरबाद करते हो। मैं ये लताल सुनकर आसु बहाने लगता। जवाब ही क्या था? अपराद तो मैंने किया। लताल कौन से है? भाई साब उबदेश की कला में निपोड थे। ऐसी ऐसी लगती बाते कहते, ऐसे ऐसे सुपती बार चलाते के मेरे जिगर के टुकले टुकले हो जाते और हिम्मत छ चला जाओं। जो काम मेरे बूते के बाहर है, उसमें हाट डाल कर क्यों अपने जिंदगी खराब करूं। मुझे अपना मुर्क रहना मजदूर था, लेकिन उतनी मेनत मुझे तो चक्कर आ जाता था। लेकिन घंटे दो घंटे के बाद निराशा के बादल फट जाते, और मैं इरादा करता कि आगे से खुब जी लगा कर पढ़ूंगा। चट पट एक टाइम टेबल बना डालता। बिना पहले से नक्षा बनाए, बिना कोई स्कीम तयार किये, काम कैसे शुरू करूं। टाइम टेबल में खेल कूद की मत बिलकुल उड़ जाती। प्राता काल गंटा आराम। चार से पांच तक भुगोल, पांच से चे तक ग्रामर। आदा गंटा होस्टल के सामने टहलना। साले छे से साथ तक अंग्रेजी कंपोजीशन। फिर भोजन करके आठ से नो तक अनुवाद। नौ से दस तक हिंदी, दस से ग्यारा तक फिर विश्राम। मगर टाइम टेबल बना लेना एक बात है, उस पर अमल करना तूसरी बात। पहले ही दिन से उसकी अवहिलना शुरू हो जाती। मैदान की वो सुखत हर्याली, हवा के वो हलके हलके जोके, फुटबॉल की उच्छलकूद, कबटी के वो दावगात, वॉल की वो तेजी और फुर्ती मुझे अग्यात और अनिवारे रूप से खीच ले जाती, और वहां जाते ही मैं सब कुछ भूल जाता। वो जान लेवा टाइम टेबल, वो आँख फोन पुस्तके, किसी की याद ना रहती। और फिर भाई सापको नसीहत और फजीहत का अफसर म रिक ले। हमेशा सिर पर एक नंगी तलवार सी लटकती मालूम होती। फिर भी जैसे मौत और विपत्ती के बीच में भी आदमी मोह और माया के बंदन में जकड़ा रहता है। मैं फटकार और घोड़कियां खाकर भी खेलकूद का तिरिसकार ना कर सकता। सालाना इम्तिहान हुआ भाई साब फेल हो गए। मैं पास हो गया और दरजे में प्रथम आया। मेरे और उनके बीच केबल दो साल का अंतर रह गया। लज्जास्पत जान पड़ा। हाँ अब मुझे अपने ओपर कुछ अभिवान हुआ और आदम सम्मान भी बढ़ा। भाई साब का वो रोब मुझ पर ना रहा। आजादी से खेलकूद में शरीक होने लगा। दिल मजबूत था। अगर उन्होंने फिर मेरी फजियत की तो भाई साब का वो आदंख अब मुझ पर नहीं है। भाई साब ने इसे भाप लिया। उनकी सहज बुद्धी बड़ी तीवर थी। और एक दिन जब मैं भोर का सारा समय कुली धंड़े की भेट करके ठीक भोजन के समय लोटा। तो भाई साब ने मानुत तलवार कीचली और मुझ पर तूट पड़े। देखता हूँ इस साल पास हो गये और दरजे में अवल आ गये तो तुम्हें दिमाग हो गया है। मगर भाई जान गवन तो बड़े बड़े का नहीं रहा। तुम्हारी क्यास्ती है। इतिहास में रावाल का हाल तो पड़ाई होगा। उसके च रावल भूमंडल का स्वामी था। ऐसे राजाओं को चक्रवर्दी कहते हैं। आजकल अंग्रेजों का राज का विस्थार बहुत बड़ा हुआ है। पर इनहें चक्रवर्दी नहीं कह सकते। संसार में अनेको राष्ठ अंग्रेजों का आदिपत्य स्विकार नहीं बिल्कुत स्वाधीन है रावण चक्रवर्ती राजा था संसार के सभी महीप उसे कर देते थे बड़े बड़े देवता उसकी खुलामी करते थे आग और पानी की देवता भी उसके दास थे मगर उसका अंत क्या हुआ खमने ने उसका नाम और निशान मिटा दिया कोई उसे एक चिल्लू पानी देने वाला भी नहीं बचा आगमी जो कुकर्म चाहे करे पर अभिमान ना करे इतराय नहीं अभिमान किया और दीन दुनिया से गया शैतान का हाल भी पढ़ाई होगा उसे ये अभिमान हुआ था कि इश्वर का उससे बढ़कर सच्चा भक्त कोई है ही नहीं अंत में ये हुआ कि स्वर्ग से नरक में धकेल दिया गया शाहे रूम ने भी एक बार अहंकार किया था फीक मांग मांग कर मर गया तुमने तो अभी केवल एक दरजा पास किया है और अभी से तुमारा सिर फिर गया तब तब तुम आगे बढ़ चुके ये समझ लो कि तुम अपनी मेहनत से नहीं पास हुए अंदे के हाथ बटेर लग गई लेकिन बटेर केवल एक ही बार हाथ लग सकती है बार बार नहीं कभी कभी गुली डंडे में भी अंधा चोड निशाना पढ़ जाता है उससे कोई सफल खिलाडी नहीं हो जाता सफल खिलाडी वो है जिसका कोई निशान न खाली जाए मेरे फेल होने पर मज जाओ मेरे दर्जे में आओगे तो दातों पसीना आ जाएगा जब एलजबरा और जामिट्री के लोहे के चने चवाने पढ़ेंगे और इंगलिस्तान का इतिहास पढ़ना पढ़ेगा बाद्शाओं के नाम रखना असान नहीं आठ आठ हेन्री ही गुजरे हैं कौन सा कांड किस हेन्री के समय हुआ क्या ये याद कर लिना असान समझते हो हेन्री साथवे के जगा हेन्री आठवा लिखा और सब नंबर गायब सफा चट सिफर भी ना मिलेगा सिफर भी हो किस ख्याल में दर्जनों तो जेम्स हुए हैं दरजनों विलियम कौणियों चाल्स दिमाग चक्कर खाने लगता है आंधी रोग हो जाता है इन अभागों को नाम भी नाप जोड़ते थे एक ही नाम के पीछे दो एम, सो एम, चार रूम, पंजुम लगाते चले गए मुझसे पूछते तो दस लाख नाम बता देता और जोड़ती तो बस खुदा की बना आबाजा की जगा आजा बालिक दिया और सारे नमबर कड़ गए कोई इन निर्दई मुम्तहीनों से नहीं पूछता कि आखिर आबाजा और आजाबा में क्या फर्ख है और वेर्थ की बात के लिए क्यों छात्रों का खोन करते हो दाल भात रूटी खाई या भात दाल रूटी खाई इसमें क्या रखा है मगर इन परिक्षकों को क्या परवा वो तो वही देखते हैं जो पुस्तक में लिखा है चाहते हैं कि लड़के अक्षर-अक्षर रड डाले और इसी रटंद कराम शिक्षा रक्षोडा है और आखिर इन बे सिर पैर की बातों के पढ़ने में क्या फाइदा इस रिखा पर वो लंब गिरा दो तो आधार लंब से दुगना होगा पूछिए इससे प्रायोजन दुगना नहीं चोगना हो जाए या आधा ही रहे मेरी बला से लेकिन परिक्षा में पास होना है तो ये सब खुराफाद याद करनी पड़ेगी कह दिया समय की बावंदी पर एक निबंद लिखो जो चार पन्नों से कमना हो अब आप कौपी सामने खोले कलम हाथ में लिए उसके नाम को रोईए कौन नहीं जानता कि समय की बावंदी बहुत अच्छी बात है इससे आदमे की जीवन में सनियम आ जाता है दूसरा का उस पर हिसने होने लगता है और उसके कारुबार में उन्नती होती लेकिन इस जरा सी बात पर चार पन्ने कैसे लिखे जो बात एक वाक्य में कही जा सके उसे चार पन्ने में लिखने की ज़रूरत मैं तो इसे हिमाकत समझता हूँ ये तो बस समय की किफायत नहीं बलकि उसका दुरोपियोग है कि वेर्थ में किसी बात को ठूस दिया हम चाहते हैं आदमी को जो कुछ कहना हो चटपट कह दे और अपनी राह ले मगर नहीं आपको चार पन्ने रंगने पढ़ेंगे चाहे जैसे लिखिए और पन्ने भी पूरे फुल एसकेप आकार किए ये छात्रों पर अत्या चार नहीं तो और क्या है अनर्थ तो ये है कि कहा जाता है संक्षेप में लिखो समय की पामंदी पर संक्षेप में एक निबंद लिखो जो चार पन्नों से कम ना हो ठीक, संक्षेप में चार पन्ने नहीं शायद 100-200 पन्ने लिखवाते तेज भी दौड़िये और धीरे-धीरे भी है उल्टी बात या नहीं पालक भी इतनी जबात समच सकता है लेकिन इन अध्यापकों को इतनी भी तमीज नहीं उस पर दावा है कि हम अध्यापक है मेरे दर्जे में आओगे लाला तो इस सारे पापड बिलने पड़ेंगे और तब आटे दाल का भाव मालू होगा इस दर्जे में अवल आ गयो तो जमीन पर पाव नहीं रखते इसलिए मेरा कहना मानिये लाग फेल हो गया हूँ लेकिन तुमसे बड़ा हूँ संसार का मुझे तुमसे ज़्यादा अनुबव है जो कहता हूँ उसे गिरह बांदिये नहीं पच्ताईएगा इसकूल का समय निकट था नहीं इश्वर जाने ये उब देश माला कब समात होती भूजन आज मुझे निस्वात से लग रहा था जब पास होने पर ये तिरिसकार हो रहा है तो फेल हो जाने पर तो शायद प्राण ही ले लिये जाएं 22 आपने अपने दरजे के पढ़ाई का जो भैंकर चित्र खीचा था उसने मुझे भैबीत कर दिया कैसे स्कूल छोड़कर घर नहीं भागा यही ताज्यूब है लेकिन इतने तिरिसकार पर भी उस तकों में मेरी अरुची जियों के तियों बनी रही खेल कूद का कोई अफसर हाथ से ना जाने दिता पढ़ता भी था मगर बहुत कम पस इतना कि रोज का टास्क पूरा हो जाए और दरजे में जलील ना होना पड़े अपने उपर जो विश्वास पैदा हुआ था वो फिर लुप्त हो गया और फिर चोरो कासे जीवन कटने लगा फिर सालाना इम्त्यान हुआ और कुछ ऐसा सनियोग हुआ कि मैं फिर पास हुआ और भाई साब फिर फिर हो गए मैंने बहुत मेनत ना की पर ना जाने कैसे दरजे में अवल आ गया मुझे खुद अचरज हुआ भाई साब ने प्रणान तक परिशन किया था कोर्स का एक एक शब्द चाट गए थे दस बजे रात तक इधर चार बजे भोर से उभर छे से साले नौ तक स्कूल जाने से पहले मुद्रा कांतिहीन हो गई थी मगर विचारे फेर हो गए मुझे उन पर दया आती थी नतीज़ा सुनाया गया तो वो रो पड़े और मैं भी रोने लगा अपने पास होने वारी खुशी आधी हो गई मैं भी फेल हो गया होता तो भाई साब को इतना दुखना होता लेकिन विधी की बात को उन टाले मेरे और भाई साब के बीच में अब केवल एक दरजे का अंतर रह गया मेरे मन में कुटिल भावना उदय हुई कि कहीं भाई साब एक साल और फेल हो जाएं तो मैं उनके बराबर हो जाओ फिर वो के साधार पर मेरी फजियत करेंगे लेकिन मैंने इस कमेने विचार को दिल से बल पूरवक निकाड डाला आखिर वो मुझे मेरे हिद के विचार से ही तो डाटते है मुझे उस वक्त अप्रिय लगता है वश्य मगर ये शायद उनके उप्तेशों का ही असर हो कि मैं दानादन पास हो जाता हूँ और इतने अच्छे नमबरों से अब भाई साब कुछ नर्म पड़ गए थे कई बार मुझे डाटने का अफसर पाकर भी उन्होंने धीरत से काम लिया शायद अब वो खुद समझने लगे थे कि मुझे डाटने का अधिकार उन्हें नहीं रहा या रहा तो बहुत कम मेरी स्वचंदता भी बड़ी मैं उनके सहिशुरता का अनुचित लाब उढ़ाने लगा मुझे कुछ ऐसी धारना होई कि मैं तो पास होई जाऊंगा पढ़ू या ना पढ़ू मेरी तखदीर बलवान है इसलिए भाई साब की डर से जो फोड़ा बहुत पढ़ लिया करता था वो भी बंद हुआ मुझे कंकवे उढ़ाने का नया शौक पैदा हो गया था और अब सारा समय पतंग बाजी की ही भेट होता था फिर भी मैं भाई साब का अदब करता था और उनकी नजर बचा कर कंकवे उढ़ाता था माझा देना कंने बांदरा पतंग टूर्नामेंट की तैयारियां आधी समस्याएं अब गुपतो रूप से हल की जाती थी भाई साब को ये संदे ना करने देना चाहता था कि उनका सम्मान और लिहाज मेरी नजरों में कम हो गया है एक दिन संदे समय होस्टल से दूर मैं कंकवा लूटने बेहताशा दोड़ा जा रहा था आखें आस्मान की ओर थी और मन उस आकाश गामी पतिक की ओर जो मंद कती से चूमता पतन की ओर चला जा रहा था मानो कोई आत्मा स्वर्ख से निकल कर विरक्त मन से नए संसकार ग्रहा करने जा रही हो बालकों की एक पूरी सिना लग गई और छालदार बास लिए उनका स्वागत करने के लिए दोड़ी आ रही थी किसी को अपने आगे पीछे की खबर ना थी सभी मानो उस पतन के साथ ही आकाश में उड़ रहे थे जहाँ सब कुछ समतल है ना मोटर कारे हैं ना ट्राम ना गाड़िया सहसा भाई साब से मेरी मुट भेड हो गई जो शायद बाजार से लौट रहे थे उन्होंने वही मेरा हाथ पकल डिया और उगर भाव से बोले इन बाजारी लौंडों के साथ धेले के कंकाववे के लिए दोड़ते तुम्हें शर्म नहीं आती तुम्हें इतना भी लिहाज नहीं कि अब नीची जमात में नहीं हो बलकि आठवी जमात में आ गए हो और मुझसे केवल एक दरजा नीची हो आखिर आदमी को कुछ तो अपनी पोजीशन के खैल करना चाहिए एक जमाना था कि लोग आठवा दरजा पास करके नायब तहसीलदार हो जाते थे मैं कितने ही मिडिल्चियों को जानता हूँ कितने ही आठवी जमात वाले हमारे लीडर और समाचार पत्रों के संपादक है बड़े-बड़े विद्वान उनके माधहती में काम करते हैं तो तुम उसी आठवे दरजी में आकर बाजारी लॉंडों के साथ कनकववे के लिए दोड़ रहे हो मुझे तुमारी इस कम अकली पर दुख होता है तुम जहीन हो इसमें शक नहीं लेकिन उस जहीन किस काम का जो हमारे आत्म गौरव की हत्या कर डाले तुम अपने दिल में समझते होगे कि मैं भाई साब से महज एक दरजा नीचे हूँ अब उन्हें मुझे को कुछ कहने का हक नहीं लेकिन ये तुमारी गल्ती है मैं तुमसे पांच साल बढ़ा हूँ चाहे आज तुम मेरी ही जमात में आ जाओ और परक्षकों को यही हाल है तो नीसंदे अगले साल तुम मेरे समकष हो जाओगे और शायद एक साल बाद तुम उससे आगे निकल जाओ लेकिन मुझ में और तुम में जो पांच साल का अंतर है वो तुम क्या खुदा भी नहीं मिटा सकता मैं तुमसे पांच साल बढ़ा हूँ और हमेशा रहूँगा मुझे दुनिया का और जिन्दिगे का जो तजर्बा है तुम उसकी बराबरी नहीं कर सकते चाहे तुम म, टी फिल और डी लिठी क्यों ना हो जाओ समझ किताबे पढ़ने से नहीं आती है हमारी अम्मा ने कोई दरजा पास नहीं किया और दाधा भी शायद पांचवी चटी जमात के आगे नहीं गये लेकिन हम दोनों चाहे दुनिया की विद्या पढ़ ले अम्मा और दातों को हमें समझाने और सुधारने का अधिकार हमेशा रहेगा केवल इसलिए नहीं कि वो हमारे जन्म दाता है बलकि इसलिए कि उन्हें दुनिया के हमसे ज़्यादा तजर्बा है और रहेगा अमेरिका में किस तरह की राज विवस्ता है और आठवे हेंरी ने कितने विवा किये और आकाश में कितने नक्षत रहें ये बाते चाहे उन्हें ना मालूम हूँ लेकिन हजारों ऐसी बाते हैं जिनका ग्यान उन्हें हमसे और तुमसे ज़्यादा है दैव ना करे आज मैं बीमार हो जाओं तो तुम्हारे हाथ पाओं फूल जाएंगे दादा को तार देने के सिवा तुम्हें और कुछ ना सूझेगा लेकिन तुम्हारी जगा पर दादा हो तो किसी को तार ना दे ना घबराएं ना बदावास हो पहले खुद मरस पैचान कर इलाज करेंगे उसमें सफल ना हुए तो किसी डॉक्टर को बलाएंगे बीमारी तो खैर बड़ी चीज है हम तुम तो इतना भी नहीं जानते कि महीने भर का खर्च महीने भर कैसे चले जो कुछ दादा भेजते हैं हम उसे 20-22 तक खर्च कर डालते हैं अब पैसे-पैसे को मोह ताज हो जाते हैं नाश्ता बंद हो जाता है धोबी ओनाई से मोचुराने लगते हैं लेकिन जितना आज हम और तुम खर्च कर रहे हैं उसके आधे में दादा ने अपरी उम्र का बड़ा भाग इजजत और नेकनामी के साथ निभाया है और एक कुटम का बालन किया है जिसमें सब मिलकर नौ आदमी थे अपने हेड़मास्टर साब को ही देखो एमें है की नहीं और यहां की एमें नहीं आक्सफोर्ड की एक हजार रुपे पाते हैं लेकिन उनके घर इंतिजाम कौन करता है उनकी बूड़ी मा हेड़मास्टर साब की डिगरी यहां आकर बेकार हो गई पहले खुद घर का इंतिजाम करते थे खर्च पूरा ना पड़ता था कर्जदार रहते थे जबसे उनकी माताजी ने प्रभंध अपने हाथ में लिया है जैसे घर में लक्ष्मी आ गई है तो भाईजान ये गुरूर दिल से निकाल डालो कि तुम मेरे समिय पा गए हो और अब सुवतंत्र हो मेरे देखते हैं तुम बे राह नहीं चल पाओगे अगर तुम यो ना मालोगे तो मैं इसका भी प्रयोग कर सकता हूँ मैं जानता हूँ तुम्हें मेरी बाते जहर लग रही है मैं उनकी इस नई युक्ती से नत्मस तक हो गया मुझे आज सच्मोच अपनी लगुता कानुभव हुआ और भाई साब के प्रती मेरे मन में श्रद्धा उत्पन न हुई मैंने सजल आंखों से कहा हरगेज नहीं आप जो कुछ फर्मा रहे हैं वो बिल्कुल सच है और आपको कहने का अधिकार है भाई साब ने मुझे गले लगा लिया और बोले मैं कनकववे उड़ाने को मना नहीं करता मेरा जी भी लल चाता है लेकिन क्या करो खुद बेराह चलू तो तुमारी रक्षा कैसे करू ये करतव भी तो मेरे सिर पर है सन्योग से उसी वक्त एक कटा हुआ कनकववा हमारे उपर से गुजरा उसकी डोर लेटक रही थी लड़कों का एक गोल पीछे-पीछे दोड़ा चला आता था भाई साब लंबे हैं उचल कर उसकी डोर पकाड़ ली और बे तहाशा होस्टल की तरफ दोड़े मैं पीछे-पीछे दोड़ रहा था